अस्सलाम वालेकुम। Hajj and Umrah TV में आज एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। masjid e nabvi सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो मनाजिर जो आज से सालों पहले यानी 1956 में नज़र आते थे, वो तमाम मनाजिर लेकर हाज़िर हुई हूँ आप लोगों की खिदमत में। इस वीडियो में बहुत कुछ आपको ऐसा नज़र आएगा जो आजकल बिल्कुल भी आपको नज़र नहीं आ रहा। पहले ज़माने में, इतने पुराने ज़माने में masjid e nabvi कैसी नज़र आती थी, उसमें क्या क्या बदलाव आए हैं, अब ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में नज़र आएंगी। बहुत ज़्यादा मिकदार में लोग पहले भी जाते थे, अब भी जाते हैं, लेकिन masjid e nabvi को अब बहुत ज़्यादा रेनोवेट कर लिया गया है और बहुत ज़्यादा इसके अंदर तब्दीलियाँ लाई गई हैं। पहले masjid e nabvi का सहन पूरा खुला हुआ था तकरीबन, और masjid e nabvi का जो बंद हिस्सा था जिस पे छत थी वो अलग था, लेकिन सहन बहुत ज़्यादा खुला था और ज़्यादातर लोग सहन में आप लोगों को इस वीडियो में नज़र आएंगे। इस वीडियो को देखकर अपने ईमान को ताज़ा किया जा सकता है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक हम सबको hajj और उम्रे की सादत दोबारा और बार बार नसीब फ़रमाए। आजकल की सहूलतों को जब देखते हैं तो आसानियाँ ही आसानियाँ नज़र आती हैं, लेकिन पहले ज़माने में लोग खुले आसमानों तले इस तरह masjid e nabvi में बैठे हुए इस वीडियो में आपको नज़र आएंगे कि देखकर ईमान बहुत ज़्यादा ताज़ा होने लगता है। ये मंज़र है सारे जहां से निराला, हकीकत को देखे कोई आँख वाला। अरब और अजम है सभी एक सफ़ में, न आका न खादिम न गोरा न काला। न फ़ख्र अमारत न शर्म गरीबी, नहीं कोई मयार अदना व आला। इस वीडियो को देखकर मुझे तो बहुत ही एहसास होने लगा कि किस मुश्किल से लोग पहले जाया करते थे। hajj की वीडियो भी मैंने लगाई थी, इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे मैं लगाऊंगी, आप ज़रूर देखिएगा अगर आपने नहीं देखी तो। 1956 में ये रूह परवर मनाजिर देखकर हर एक का ईमान ताज़ा हो जाए। बच्चों को, छोटे बच्चों को लेकर सहने हरम में बैठकर लेडीज़ जिस तरह से नमाज़ अदा कर रही हैं और मर्द हज़रात छतरियों को हाथ में उठाकर, जिनके हाथ में छतरियां हैं वो लेकर बैठे हुए हैं। अच्छा, ये जो 1956 का ज़माना है, इसमें बिल्कुल सहन खुला हुआ था और तकरीबन छत बहुत ही कम हिस्से में छत थी। लेकिन जब इसके बाद मेरी वालदा hajj के लिए गई थी, अंदाज़न मेरे ख़्याल से 1979 में वो hajj के लिए गई थी, जब मैं बहुत छोटी थी, बहुत छोटी। तो उस ज़माने में उन्होंने मुझे बताया था, जब मैं बड़ी हुई तो फिर मुझे उन्होंने बताया कि अब छपड़े लगा दिए गए हैं, यानी कि छप्पड़ मस्जिद के जो खुला हिस्सा था उसमें छप्पड़ लगा दिए गए थे, जो टीन के छप्पड़ होते हैं वो लगा दिए गए थे, ताकि जो लोग हैं वो धूप से महफूज रहें, बारिश के दिनों में बारिश से महफूज रहें। तो ये छप्पड़ का छत लगा दिया गया था। यानी मस्जिद तो थी ही, लेकिन मस्जिद के बाहर जो खुला वसी सहन था उसमें छप्पड़ लगा दिए गए थे। ये तकरीबन 79 की बात है। इसके बाद फिर और मज़ीद रेनोवेशन तो होता ही रहता है, masjid e nabvi हो या खाना काबा के गिर्द जो मस्जिद है उसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी से रेनोवेशन का काम हर वक्त जारी रहता है। हम 2019 में गए तो भी रेनोवेशन हो ही रही थी, मज़ीद बेहतर से बेहतर बनाया जाता है और ये बेहतर से बेहतर बनाया जाने का अमल जारी और सारी ही है। अभी तक मज़ीद और अमल जारी ही रहेगा, क्योंकि इनके जो प्रोग्राम्स हैं ये और बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो पिछले वक्तों में जो hajj लोग किया करते थे, बहुत ज़्यादा मुशक्क़त और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे मराहिल से गुज़र कर वो ये hajj और उम्रा अदा किया करते थे। तो इसको देख कर के हमें ऐसा होता है कि हमें तो इनके सामने बिल्कुल भी कोई तकलीफ़ का गुज़र होता ही नहीं है। तो ये सारी चीज़ें देख कर के इंसान को सबक लेना चाहिए कि लोग इससे पहले जो बहुत ज़्यादा पुराने वक्तों में लोग घोड़ों पे, ऊँटों पे सफ़र करके आते थे, और इसके बाद ये जो 1956 है इसमें लोग बहरी जहाज़ में भी जाया करते थे hajj करने के लिए और जो इतनी बड़ी सादत हासिल करने के लिए बहरी जहाज़ में आते थे और इसके अलावा हवाई जहाज़ में भी सफ़र किया करते थे hajj का।
लेकिन ज़्यादातर लोग पानी के जहाज़ से ही hajj का सफ़र अदा करने आते थे। हमारे बहुत पुराने बुज़ुर्ग लोग बताते हैं कि हमने जो hajj किया था बहुत पुराने वक्तों में, तो वो बहरी जहाज़ से किया था। तो 7 दिन जाने में लगते थे उनको, 7 दिन का सफ़र वो पानी के जहाज़ में करते थे। और इतना लंबा सफ़र जो है वो बीच समंदर में पानी के जहाज़ से पाकिस्तान से सऊदी अरब पहुंचना, ये बहुत ही लंबा सफ़र है और बहुत थका देने वाला अमल है। लेकिन फिर भी hajj और उम्रे की ख्वाहिश इंसान को इस तमाम मराहिल आसानी से गुज़रवा देती है और अल्लाह पाक कबूल करने वाला है। मुशक्क़तों से hajj की गई और हम जैसे लोगों ने आसानियों से hajj की। अल्लाह सबकी हजों को कबूल करे और तमाम लोगों की दुआओं को अल्लाह पाक कबूल करे। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह निगहबान।